Good morning everyone, my name is Sumit and I welcome you all to the Civils Club. So देखिए ये हमारा डेली InShorts है जहाँ पे हम लोग current affairs for prelims discuss करते हैं, राइट। एंड आज देखिए हम लोग जो डिस्कस करेंगे, पहले हम लोग डिस्कस करेंगे about the eighteen November, right. 18 November यानी कल का जो Current Affair है उसको कवर करते हैं। तो चलिए, तो सबसे पहले यहाँ पे जो हम डिस्कस करेंगे that is about the APEC, Asia Pacific Economic Cooperation के बारे में, राइट। तो ये देखिए सबसे पहला क्वेश्चन तो यही पे आता है, क्या इंडिया इसका मेंबर है, एपेक का मेंबर है? नहीं, India is not the member of APEC, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। बना कब था? 1989 में बनता है, राइट। एंड इंडिया इसका ना ऑब्जर्वर है, ठीक है, सिंस 2011, राइट। 21 मेंबर्स का है। एंड बेसिकली ये जो बॉडी है Asia Pacific Economic Cooperation, this is basically a group of economies around the Pacific Ocean. And इनका मकसद यही है कि भैया ट्रेड, इन्वेस्टमेंट, इकोनॉमिक डेवलपमेंट पूरे रीजन का करेंगे। Remember it's not a free trade agreement, ये कोई फ्री ट्रेड अग्रीमेंट वगैरह नहीं है, ठीक है, राइट। एंड 21 मेंबर्स है। एंड इसके आपके जो जितने भी यहाँ पे मेजर इकोनॉमीज है, US, China, Canada, Australia, New Zealand, Japan, ये सब इसका पार्ट है, इंडिया नहीं है। बट इंडिया इज़ वांटिंग कि इसकी मेंबरशिप मिल जाए, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, पूछा जा सकता है। अब आपको मुझे बताना है क्या ईस्ट एशिया समिट का मेंबर है, ईस्ट एशिया समिट का इंडिया मेंबर है, आपको मुझे बताना है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया के बारे में। तो प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया देखिए, एक पहली बात क्या है, ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, ठीक है। देखिए सबसे फर्स्ट टाइम तो बनी थी 1966 में, right, under the Indian Press Council Act of 1965। Then उसके बाद क्या है, this was, you can say abandoned and it was reestablished in 1979 under the Press Council Act of 1978। तो याद रखना बेसिकली स्टैट्यूटरी बॉडी है एंड ये क्वासाई जुडिशियल बॉडी भी है, यानी it has the you can say power to take judicial actions, right. And मकसद क्या है, मकसद बेसिकली कुछ नहीं है, ये it tries to preserve the freedom of press, right. And कैसे एक, एक स्टैंडर्ड जो होता है, राइट, वो न्यूज़पेपर्स का मेंटेन रहे, ठीक है, न्यूज़ एजेंसीज का, ये सब करती है। तो बेसिकली आप कह सकते हो some kind of regulation of the newspaper वगैरह ये करती है, ठीक है, कोड ऑफ कंडक्ट वगैरह ये सब लेके आती है press council of India. And अभी क्या है ना, नेशनल प्रेस डे बनाया गया था, हर साल सिक्सटीन नवंबर को बनाया जाता है, ठीक है, राइट। एंड, um, बस ये चीज़ ध्यान रखना। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं हम second voice of global south summit के बारे में। तो ये देखिए अभी, अ, इंडिया में हुआ है, राइट। इंडिया ने बेसिकली इसको, अ, सेकंड जो आपका voice of global south summit है इसको होस्ट किया है, राइट। एंड, अ, यहाँ पे ना एक दक्षिण करके आया है, ठीक है। तो ये दक्षिण क्या है, तो this is a you can say, the PM unveiled this, this is a basically a global south centre for excellence, ठीक है, राइट। तो ये ध्यान रखना। एंड फर्स्ट भी देखिए जो ग्लोबल साउथ, अ, समिट था वो भी इंडिया ने होस्ट किया था, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। और ग्लोबल साउथ देखिए हम डिस्कस कर चुके हैं यहाँ पे कि ये वो कंट्रीज़ है जो पहले, अ, former they were the colonies, right, they are the developing and under develop countries. And north और साउथ के बीच में ना एक मैंने लाइन भी डिस्कस करी थी, ब्रांडेड लाइन। तो पूछ सकता आपसे ये लाइन क्या सिग्निफाई करती है। तो उसके ऊपर जो कंट्री है वो ग्लोबल नॉर्थ का पार्ट है, और इसके नीचे जो कंट्री है वो ग्लोबल साउथ का पार्ट है। तो ये ध्यान रखना है। एक तो ब्रांडेड लाइन पूछा जा सकता है, दक्षिण पूछा जा सकता है, ठीक है, किसने होस्ट किया है तो ये भी ध्यान रखना, right. India has hosted the second voice of the global south summit, ये ध्यान रखना, ठीक है। एंड इस साल देखिए पी एस आई आर ऑप्शनल में ये सब पूछा भी गया था कि what steps have been taken by India to you can say promote south south cooperation, ठीक है, राइट। तो ये सब ध्यान रखना। ऑल राइट, नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करते हैं about the central water commission. अब सेंट्रल वाटर कमीशन क्या है? तो ये बेसिकली एक टेक्निकल ऑर्गेनाइजेशन है under the ministry of Jal Shakti, एक अटैच्ड ऑफिस की तरह काम करता है। एंड इसका मकसद देखिए वही है कि टेक्निकल नॉलेज वगैरह प्रोवाइड करता है, ठीक है, राइट, अ, कि कैसे आप जो वाटर रिसोर्सेज वगैरह है उसको अच्छे से यूटिलाइज कर सकते हो, ठीक है। तो ये बार बार इट ट्राइज टू मेजर कि भैया कितना रिजर्वर में आपके पानी है, ज़्यादा है, कम है, ठीक है, तो इस टाइप से बताता है। सो सेंट्रल वाटर कमीशन के बारे में ध्यान रखिएगा, टेक्निकल ऑर्गेनाइजेशन है, राइट। नेक्स्ट बात करते हैं मीजल्स के बारे में। तो ये क्या है, बैक्टीरियल डिजीज़ है? नहीं, ये वायरल डिजीज़ है। क्या ये फैलता है? यस, कंटेजियस है। क्या इसकी वैक्सीन है? यस, मीजल्स रुबेला वैक्सीन है। एंड सबसे पहले देखिए ये it starts to affect the respiratory tract, ठीक है, राइट, आपके लंग्स वगैरह, अ, तो ये ध्यान रखिएगा। एंड <clears throat> अ, जो पूरी गल-, गला वगैरह ये सब होता है, and high fever, cough, runny nose, ये सब हो जाती है, रैशेज ओवर द बॉडी, ये देखने को मिलता है, ठीक है, प्लीज़ रिमेंबर दिस। देन उसके बाद क्या है, अ, नेक्स्ट बात करते हैं गॉथिक आर्किटेक्चर के बारे में। अब Gothic architecture basically it is a form of architecture which was prevalent in Europe, और कब, ट्वेल्थ से सिक्सटीन सेंचुरी में। एंड कैसा इसके कैरेक्टर है, तो आप देखोगे पॉइंटेड आर्क्स होती है, तो इस टाइप की बिल्डिंग होती है लंबी लंबी, और यहाँ पॉइंटेड आर्क्स टाइप में आपको मिलेगी, बड़े बड़े विंडो पैनल्स होंगे, windows with you can say panels of glass, stained glass, ये आपको दिखाई देगा, ठीक है। और ये ऑब्वियस सी बात है, इंडिया में अगर आपसे पूछा जाए तो you will find that, uh, Victoria Memorial, ठीक है, उसके बाद एक मुंबई का विक्टोरिया पब्लिक हॉल है, पार्क टाउन है, ठीक है, शायद छत्रपति शिवाजी टर्मिनस है, ठीक है, ये मैसूर पैलेस वगैरह, ये सब गॉथिक आर्किटेक्चर का पार्ट है, ठीक है। देन एक नियो गॉथिक आया था, तो ये बेसिकली इंग्लैंड में ओरिजिनेट होता है एटीन सेंचुरी में, एंड ये गॉथिक से बड़ा होता है, it is larger in size than the Gothic architecture, ठीक है, तो रिमेंबर दिस, ठीक है। ऑल राइट, नेक्स्ट बात करते हैं देखिए वास्प वन जीरो सेवन बी के बारे में। तो अभी वास्प वन जीरो सेवन बी क्या है, रिसेंटली सीन इन न्यूज़, तो ये एक एक्सो प्लैनेट है, this is an exoplanet, and, uh, you can say exoplanets are those planets which are beyond our solar system. And ये ना नासा का जो जेम्स वेब टेलीस्कोप है इसने खोजा था, ठीक है, राइट। अ, तो रिमेंबर दिस। एंड, uh, ये एक बार मेंस में भी क्वेश्चन आया था लास्ट ईयर मैंने मेंस में ना ट्वेंटी ट्वेंटी टू में, जेम्स वेब टेलीस्कोप का ऑब्जेक्टिव क्या है।
एंड इसने अभी एक्चुअली इसी नासा के जेम्स वेब टेलीस्कोप वगैरह ने ना, अ, यहाँ पे देखा है कि यहाँ पे वाटर वेपर, सल्फर डाइऑक्साइड कुछ कुछ हो सकता है। तो बस ये है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है कि ना this is an exoplanet. Next पुराना पाप, let us cover you can say the 16 September, uh, 26 September sorry, उसको देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे ना स्कारबॉग शोल, ये क्या है? So this is the largest atoll, you can say group of islands वगैरह, ठीक है, एक बड़ा सा आइलैंड इस टाइप का इन साउथ चाइना सी, ठीक है। और ये अभी डिस्प्यूट है बिटवीन फिलीपींस, चाइना, ताइवान, ठीक है, ये दोनों के स्पेशल इकोनॉमिक जोन में आ रहा है। तो now the China started claiming the entire island, ठीक है, राइट, इंटायर आइलैंड को चाइना क्लेम कर रहा है। तो this you can write the aggressive policies of China, ठीक है। तो स्कारबॉग शोल पे याद रखना, देखो इंपॉर्टेंट है, एक बार स्पार्टली आइलैंड पे पूछ लिया है, ठीक है, किस किस के बीच में डिस्प्यूट है, इस टाइप से ना पूछते रहता है, ठीक है। ऑल राइट, नेक्स्ट बात करते हैं ना, अ, यहाँ पे <clears throat> जो, अ, एंशिएंट मॉन्यूमेंट है, तो रिमेंबर दिस, एक इंपॉर्टेंट यहाँ पे क्या है ना, फॉर एग्जांपल अगर ये कोई मॉन्यूमेंट है and if this monument is a protected monument, तो 100 मीटर तक का एरिया को ना हम क्या बोलते हैं, नो कंस्ट्रक्शन जोन, ठीक है। 100 से 200 मीटर का एरिया जो होता है वो that is a regulated zone. अब यहाँ पे ध्यान से समझना, क्या इस मॉन्यूमेंट को प्रोटेक्ट करने की जिम्मेदारी, you can say in terms of conserve करने की जिम्मेदारी वो किसकी है, ठीक है, इस मॉन्यूमेंट को मेंटेन करने की, वो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की है, ठीक है। अब यहाँ पे एक और चीज़ है कि अगर मुझे सर रेगुलेटेड एरिया में अपने घर में कुछ कंस्ट्रक्शन करवानी है तो मुझे किससे परमिशन लेनी पड़ेगी, तो आपको परमिशन लेनी पड़ेगी नेशनल मॉन्यूमेंट अथॉरिटी से। तो ये चीज़ ध्यान रखना, ये दो ऐसे ही फंसाएगा, ठीक है, this is very important. So no construction work is regulate in regulated area of the protected monument without approval of the national monument authority, ये ध्यान रखना, ठीक है। प्लस मेंटेनेंस जो भी करवाना होता है रेगुलेटेड, अ, मॉन्यूमेंट का, ठीक है, राइट, प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट्स का, वो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की जिम्मेदारी है, ठीक है। एंड इसीलिए दो जोन आपको पता होना चाहिए। First is the protected monument के 100 मीटर वाला zone which is the no construction zone, and second is the up till 200 metre वाला जोन जो कि रेगुलेटेड होता है, जो कि एरिया, जो कि अगर मुझे मेरा घर वहाँ पे मुझे कुछ उसमें चेंज करवाना है तो क्या करना पड़ेगा, I need to take the permission from the national monument authority, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ रिमेंबर दिस, ठीक है। तो ये हमारी आज की डिस्कशन थी। जिसको भी इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप सबको पता है भाई, Telegram channel the Civils Club पे जाके ले सकते हैं, राइट। एंड कल हम फिर नेक्स्ट अपना डिस्कस करेंगे। Also guys if you are liking तो please do share with your friends as well. चलिए, this is me Sumit signing off, bye bye.